स्ट्रीट वीटो अर्थात प्रदर्शन की आड़ में रोड पर घर बसाओ नीति से देश को अब बचाने के लिए पुख्ता कदम उठाने पड़ेंगे। प्रदर्शन के नाम पर दंगाई और उपद्रवी सड़कों को नया घर और रोड को अड्डा बनाने से भी नहीं चूकते। ऐसे में इन तत्वों से अब देश को बचाने की आवश्यकता है, क्योंकि ये देश को बर्बाद करने के अतिरिक्त और कुछ नहीं सोचते। सड़कों पर उतरना, सार्वजनिक संपत्ति का सत्यानाश करना ही इनका एकमात्र ध्येय है। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। मैं पद्माश्री शुभम आपको बताऊंगी कि कैसे सत्याग्रह के नाम पर दंगा और सार्वजनिक रूप से माहौल बिगाड़ने वालों को जिनकी शह मिलती है उन पर नकेल कसने के लिए देश को ये काम उन हाथों में देना चाहिए जो इस संदर्भ में कई कड़े निर्णय ले चुके हैं। तो चलिए अविलंब आरंभ करते हैं। राज्य के स्तर पर देखें तो दो राज्य ऐसे हैं जिनके प्रमुख सेवादार ऐसे घटनाक्रमों पर बेहद सतर्क रहते हैं, और वो हैं यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्व शर्मा। सीएए, एनआरसी, किसान आंदोलन और ऐसे अनन्य घटनाक्रम जो प्रमुख रूप से इसलिए धरने और प्रदर्शन का कारण बन गए क्योंकि सरकार द्वारा उस क्षेत्र में लाए जाने वाले कानून उन्हें फूटी आंख नहीं सुहा रही थी। तीनों के समय शाहीन बाग से लेकर दिल्ली के सभी बॉर्डर्स पर ऐसी अव्यवस्था फैली कि 2019 के अंत में शुरू हुआ सीएए एनआरसी के विरुद्ध प्रदर्शन मार्च 2020 तक चला गया और निश्चित रूप से ये तब भी नहीं खत्म होता अगर मार्च 2020 में कोरोना की पाबंदियां ना आई होती। पर खत्म होते होते ये संसद से लेकर सड़क तक पहुंच गया। सीएए एनआरसी का ये विरोध शिगुफा राजधानी दिल्ली में बड़े दंगों का कारण बन गया और दिल्ली दहल उठी। खैर, कोरोना आया और शाहीन बाग की बिरयानी चकल्लस समाप्त हुई। पर अब चूंकि ये प्रदर्शन सरकार को झुका नहीं पाया तो एजेंडाधारियों ने तो अगली टूल किट भी तैयार कर ली। दिलचस्प बात यह है कि प्रदर्शन और धरने देश में पहले भी हुए, पर इस स्तर पर सामाजिक हानि और सौहार्द बिगाड़ कर कभी अपनी मांगे नहीं मांगी गई। ये कथित सत्याग्रह नए नए शब्द अस्तित्व में ले आए, जैसे कि टूल किट। टूल किट को केंद्र मान अब ये तत्व सारी योजनाएं रचना तय करते हैं। अब नया शिगुफा था केंद्र सरकार द्वारा लाए गए तीनों कृषि हितैषी कानून, क्योंकि अंधा विरोध अर्थात ये सरकार जो भी नीति लाएगी उसका विरोध ही करना है। उस ध्येय के साथ अपना एजेंडा चला रहे गुटों को नया बहाना मिल गया सड़कों पर घर बनाकर डेरा डालने का। अब नीति निर्माण तो संसद में ही होते हैं।
और संसद है दिल्ली में तो एक बार फिर देश में परोक्ष रूप से आगजनी का एपिसेंटर दिल्ली बन गया। कोरोना के बढ़ते प्रकोप में ही 9 अगस्त 2020 को किसान विरोधी कानूनों का नारा बुलंद कर किसान आंदोलन का प्रारंभ हुआ। देश को वैश्विक स्तर पर नीचा दिखाने की सारी हदें इस आंदोलन में पार हुई और बढ़ते बढ़ते ये आंदोलन 2020 पूरा खा गया। 2021 में भी कोई हल नहीं निकला और 2022 आने से कुछ दिन पूर्व ही कथित किसानों की घर वापसी तब हुई जब सरकार ने तीनों कानून वापस लेने की घोषणा कर दी। इस पूरे परिदृश्य में एक चीज फिर से एक समान ही दिखाई देती है, एक ही ओर इशारा कर रही थी जो था सरकार को झुकाना। ये सब हुआ, इसके बाद एक और नया प्रयोग गढ़ने के प्रयास हुए और इस बार ये प्रयास विध्वंसक थे। इन तत्वों ने जिहादी और उन्मादी भीड़ को अटैक मोड पर डाल दिया और वर्ष 2022 की शुरुआत से ही इन गिरोहों ने हिंदू देवस्थानों और शोभा यात्राओं को निशाना बनाना शुरू कर दिया। बात बिगड़ते बिगड़ते यहां तक पहुंच गई कि अब हर जुमे पर इस बात का खतरा रहता है कि कौन से मस्जिद से जिहादी भीड़ निकलेगी और शांति दूत अशांति फैलाएंगे। यूं तो ये पूरे देश में काशी के ज्ञानवापी विवाद और पूर्व भाजपा प्रवक्ता नुपुर शर्मा के पैगंबर पर की गई टिप्पणी के बाद और उग्र हुए। हाल ही में नए मुद्दे और सरकार की एक और नीति जिसका सरोकार युवा पीढ़ी से है, ऐसे अग्निपथ योजना के विरुद्ध सड़कों पर उतरे तुच्छ मानसिकता के परिचायक ट्रेन से लेकर क्या कुछ नहीं जला रहे हैं। ये सब प्रायोजित जान पड़ता है क्योंकि सरकार जो नीति लाएगी उनका मंत्र सीमित है कि विरोध, विरोध और केवल और केवल विरोध। बात उसी ढर्रे पर आ गई कि अब अग्निपथ योजना जैसे प्रयोजनों के माध्यम से देश को झुकाने के पूरे प्रबंध किए गए, ऐसा लगता है। ऐसे में अब सरकार को और कुछ नहीं, उन शस्त्रों का प्रयोग करना चाहिए जो उसके पास पहले से है। इन्हीं शस्त्रों से इन उपद्रवी मनुष्यों का उपचार होना चाहिए और वो उपचार हैं दो मुख्यमंत्री जो बेहद संवेदनशील राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और दूसरे असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्व शर्मा। ये दोनों शासन प्रशासन पर अच्छी पकड़ और सख्त निर्देश देने के लिए जाने जाते हैं। वर्तमान के चल रहे घटनाक्रमों में दंगाई को जेल और बुलडोजर से नवाजने जैसे निर्णयों ने एक बड़ा संदेश देश को दिया है, जिसके समर्थन में हर जनमानस है। ऐसे सड़क को अपनी निजी संपत्ति समझने वालों को अब इनसे बेहतर कोई ठीक नहीं कर सकता है। जरूरत है कि अब इस टूल किट को ध्वस्त किया जाए और शांति स्थापित किया जाए।